हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब लोग अच्छे से होंगे, मज़े में होंगे। और मुझे ये भी पता है कि अभी सब स्टूडेंट्स जो है jkssb exams की प्रिपरेशन में लगे होंगे। सो, बहुत सारे बच्चे फाइनेंस अकाउंट्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, assistant compiler की कर रहे हैं, कोई एसआई की कर रहा है, कोई सुपरवाइजर की कर रहा है, कोई इंस्पेक्टर की कर रहा है, स्टेनोग्राफर की कर रहा है। सो, बहुत सारे जो एग्ज़ाम्स हैं एसएसबी के, सो इन्हीं एग्ज़ाम्स के रिलेटेड आज मैं आपके लिए अपडेट लाया हूँ। गाइज़ यहाँ पे आपको फ़िलहाल हमने तीन सब्जेक्ट्स, स्पेशली तीन सब्जेक्ट्स की मैं बात करूँगा, reasoning, mathematics and general science. इन तीन सब्जेक्ट्स के लिए हमने आ, हम आज से आपके लिए एक lecture series लाया करेंगे। जैसे reasoning के लिए मैं आपको लाऊंगा, मैथमेटिक्स पोर्शन के लिए आपको एक सर लाएंगे अलग से, जनरल साइंस के लिए आपको अलग से मटेरियल मिलेगा, ठीक है। सो आपको डिफरेंट lecture series मिल जाएंगी इसके लिए। तो क्या करेंगे गाइज, यहाँ पे अगर आप देखोगे क्यों हमने ये स्टार्ट किया, क्योंकि अगर आप देखोगे ये जो पोर्शन आपका है, अगर मैं तीन सब्जेक्ट्स की बात करूँ, ये जो पोर्शन आपका बनता है it contains forty marks of your paper. जिस भी एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो, चाहे फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट है या कोई भी एग्ज़ाम है jkssb का, या जो आने वाले एग्जाम हैं जैसे पटवारी है या वीएलडब्ल्यू के पोस्ट आने वाले हैं, सो इन सब एग्जाम्स के लिए आपको ये चीज़ें पढ़नी ज़रूरी है, ठीक है। सो ये फोर्टी मार्क्स आपका, फोर्टी से फिफ्टी मार्क्स आपका कंक्लूड करता है, क्लियर। सो कंप्यूटर्स के लिए भी हम आपको बाद में आप मटेरियल प्रोवाइड करेंगे या लेक्चर्स प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल हम इन तीन चीज़ों पे फोकस करेंगे। सो, यहाँ पे मैं बात करूँगा सबसे पहले reasoning की। reasoning में क्या है, अगर हम बात करेंगे for example finance account assistant की बात करेंगे या assistant compiler की बात करेंगे, जो भी बच्चा इसके लिए प्रिपरेशन कर रहा है, सो इसमें आपको टेन मार्क्स देखने को मिलेंगे। आप अगर कोई स्टेनोग्राफर की प्रिपरेशन कर रहा है या एसआई या इंस्पेक्टर की या सुपरवाइजर की प्रिपरेशन कर रहा है, तो उसमें आपको ट्वेंटी मार्क्स देखने को मिल सकते हैं reasoning में। बात समझ आई? सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है आपके पास। इसी तरह मैथमेटिक्स का पोर्शन भी है, उसमें आपको फिफ्टीन मार्क्स देखने को मिलेंगे, या जनरल साइंस है उसमें आपको फिफ्टीन से ट्वेंटी मार्क्स तक डिफरेंट एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे। बात समझ आई यहाँ तक? सो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फ़िलहाल आज मैं यहाँ पे क्या करूँगा, हम reasoning का जो पोर्शन है उसका हम एक तो syllabus डिस्कस करेंगे आज, ठीक है। और मे बी आज ही आपको मैथमेटिक्स का एक लेक्चर आपको शाम तक मिलेगा। सो गाइज़ क्या करना है, जो भी हमारा वीडियो आएगा आप उस वीडियो को वॉच करें, जो भी चाहे reasoning का हो या मैथमेटिक्स का या जनरल साइंस का हो। फिलहाल जो भी लेक्चर आएगा कंटिन्यूसली फॉलो करते जाओ, जो भी लेक्चर आ रहा है, क्लियर। और एक साथ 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 मैं ये भी बताऊं कि जिस बच्चे ने अभी तक जो भी हमारी चैनल पे नया है, जिसे अभी सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और जो भी बच्चा अभी देख रहा है वीडियो को शेयर ज़रूर करना, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको पढ़ा रहे हैं। मान लो ये एक ramzan special है, इसी की तरफ से हमने आपको ये प्रोवाइड किए हैं लेक्चर्स। सो <clears throat> क्योंकि हम चाहते हैं कि इस पेंडेमिक, क्योंकि अगर आप देखो कि पेंडेमिक की वजह से, देखो एक तो एग्ज़ाम्स jkssb ने ऑलरेडी टेंटेटिव डेट निकाला है, लेकिन हो सकता है कि पेंडेमिक की वजह से एग्ज़ाम थोड़ा सा डिफ़र हों। सो तब तक के लिए आपको टाइम बहुत ज़्यादा बच बच सकता है, तो आप आराम से इन चीज़ों को प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। सो फ़िलहाल में हम क्या करेंगे यहाँ पे, आ, आज मैं आपको reasoning का जो पोर्शन है, reasoning का जो syllabus है वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे सबसे पहले, ठीक है। चलिए पहला चीज़ हम देखेंगे यहाँ पे, आ, पहला जो लेक्चर है that is number series का आपको मिलेगा, ठीक है। पहला जो आ, इसमें है syllabus है, syllabus में that is number series. So number series में आपको क्या देखने को मिलेंगे, आपको नंबर्स दिए गए, इसमें दो टाइप्स के क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं, ठीक है। एक तो मिसिंग नंबर आता है इसमें और रॉन्ग नंबर सीरीज़ इसमें आती है, ठीक है। तो ये बहुत ईजी है। गाइस एक और बात मैं बताऊं, ये जो reasoning का पोर्शन है आपके टेन या ट्वेंटी मार्क्स आपके हाथ में बिल्कुल मुफ्त मिल सकते हैं आपको, अगर आप थोड़ा सा लेक्चर को देखना है और साथ साथ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। जो जो मैं आपको यहाँ पे पढ़ाऊँगा थोड़ी सी प्रैक्टिस साथ साथ करना, बाकी सब्जेक्ट्स आप जो पढ़ रहे हो अभी वो भी कंटिन्यू करो और इन लेक्चर्स को भी देखना साथ साथ और थोड़ी सी थोड़ी सी प्रैक्टिस करना क्वेश्चन की, ठीक है। सो क्योंकि reasoning में थोड़ी सी प्रैक्टिस ज़रूरी है। आई बात समझ। बात करते हैं नेक्स्ट लेटर सीरीज़ की। लेटर सीरीज़ में भी ऑलमोस्ट यहाँ पे क्या होता है, लेटर की सीरीज़ जो होती है, अल्फ़ाबेट्स की सीरीज़ जो होती है, उसमें हमें कुछ चेंज देखने को मिलेगी और वो ऑर्डर फॉलो करने के बाद हमें फाइनली एक न, न, एक लेटर फाइंड करना होता है या उसका ऑर्डर फाइंड करना होता है, ठीक है। बात करते हैं कोडिंग डिकोडिंग की। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है गाइस, ये भी मैं आपको इंशाल्लाह पढ़ाऊंगा। तो कोडिंग डिकोडिंग में क्या होता है कि <clears throat> आपको डिफरेंट कोड्स दिए होते हैं, लेटर कोड्स दिए होते हैं, अल्फ़ाबेटिकल कोड्स दिए गए होते हैं या अल्फ़ाबेट नंबर कोडिंग दी गई होती है। आपको कोड्स फाइंड, या इसमें एक इंपॉर्टेंट रहता है चाइनीज़ कोडिंग, ठीक है। चाइनीज़ कोडिंग इसमें दी गई होती है तो आपको फाइनली डीकोड करना पड़ता है उसको, किसी वर्ड को या किसी नंबर को, ठीक है। बात करेंगे नेक्स्ट की direction direction sense. Direction sense में आपको simply north south east west directions में ऑब्जेक्ट्स आपको दिए गए होते हैं, आपको फाइनली पर्टिकुलर डायरेक्शन बोलनी होती है या आपको इसमें डिस्टेंस भी थोड़ी सी कभी कभार फॉर एग्जाम्पल ऑब्जेक्ट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक मूव कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल नॉर्थ में, तो फाइनली मतलब डिफरेंट डिस्टेंसेस आपको दी गई होंगी, फाइनली आपको देखना होता है कि ऑब्जेक्ट अभी किस डायरेक्शन में है। सो, ये आपका टॉपिक बनता है। इस पर इस पर भी हम एक लेक्चर लाएंगे आपके लिए, एक सीरीज लाएंगे। बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक की, ब्लड रिलेशन की। ब्लड रिलेशन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें आपको एक से दो मार्क्स देखने को मिल सकते हैं और कोडिंग डिकोडिंग में आपको एक से दो मार्क्स देखने को मिल सकते हैं। अगर आपने देखा होगा जो क्लास फोर्थ का जो पेपर था उसमें भी syllabus सेम था। गाइज मैं अब भी कह रहा हूँ, जो भी आप जिस भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो syllabus सेम है ऑलमोस्ट, ठीक है। सो एक चीज़ अगर आपने एक बार आप आपने पढ़ा तो ये आप सब एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, ठीक है। सो ब्लड रिलेशन में आपको डिफरेंट रिलेशंस दी गई होती हैं, आपको फाइनली एक पर्टिकुलर रिलेशन फैमिली की फाइंड करनी होती है। बात समझ आई। बात करते हैं नेक्स्ट मैथमेटिकल reasoning की। ये भी बहुत ईजी है गाइज। इसमें आपको जो नेक्स्ट है देखो स्पीड डिस्टेंस टाइम जो है ये भी मैथमेटिकल reasoning पे ही डिपेंड है, इसी इसी बेसिस पे। सो मैथमेटिकल reasoning के साथ साथ आपको ये टॉपिक भी क्लियर हो जाएगा। बात समझ आई। नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं statements and conclusions. Statement and conclusion, इसमें आपको एक से दो मार्क्स देखने को मिल सकते हैं या तीन भी मार्क्स, तीन मार्क्स भी इसमें आपको देखने को मिल सकते हैं पेपर में। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, इस पर हम आ, बात करेंगे। logical reasoning और मेंटल reasoning बहुत ईजी है गाइज। सो ऑल ओवर अगर हम देखेंगे गाइज, सारा जो आपका syllabus बनता है, ठीक है, ये जो पूरा आपका पोर्शन syllabus का बनता है बहुत ईजी है गाइज। मुफ्त में आप ये दस से बीस मार्क्स एग्जाम में ला सकते हो। बस लेक्चर्स को जो भी हम आज से लेक्चर्स स्टार्ट करेंगे, लेक्चर्स को अच्छे से देखना, थोड़ी सी प्रिपरेशन की ज़रूरत है, थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है, बस that's it. तो फिलहाल इस वीडियो में हम इतनी बात करेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइज। सो तब तक के लिए आपको क्या करना है, <clears throat> जो जो चैनल पे नए हैं, मैंने पहले भी कहा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और इस वीडियो को लाइक भी करना सो that बाकी, और शेयर भी करना सो that बाकी भी इसको देख पाएँ। Thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।